अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं सैयदा मोमिना बुखारी हाजिर हूँ आपके सामने एक न्यू वीडियो के साथ, एक न्यू टॉपिक के साथ। तो आज जो हम हैं वो टॉपिक नंबर 12.4 जो है Tides का, वो डिस्कस करने जा रहे हैं कि Tides क्या होती हैं। आ, सबसे पहले मैं आपको वेव्स के बारे में बताना चाहती हूँ कि वेव्स क्या होती हैं, क्योंकि वेव्स और Tides का आ, ये जो टर्म्स हैं इन दोनों का मीनिंग ऑलमोस्ट जो है वो सेम होता है। तो सबसे पहले हम वेव्स को जो है मैं आपके सामने डिफाइन कर देती हूँ, ताकि आपको जब Tides पे हम मूव ऑन करें तो आपको आप वो उन ये दोनों चीज़ें जो है आपके माइंड में मिक्सअप ना हो। तो वेव्स बेसिकली हम लहर को कहते हैं। किसी भी आ, किसी भी आ, जो है किसी भी स्टॉर्म के थ्रू जो है कुछ आपकी समुंदर में जो होती हैं वो लहरें आती हैं, जिसकी वजह से अर्थक्वेक की वजह से भी आती हैं, और जितने भी वो आपके तूफ़ान वगैरह आ जाते हैं उनकी वजह से जो ओशियन के अंदर या रिवर्स के अंदर जो लहरें प्रोड्यूस होती हैं उनको वेव्स कहा जाता है। जबकि Tides हम कहते हैं rise and fall of sea water. Water जो होता है, एक ओशन या सी वाटर जो होता है उसमें Tides जो होती हैं वो प्रोड्यूस होती हैं। अब Tides क्या होता है, वाटर लेवल का जो होता है वो इंक्रीज करना या डिक्रीज करना Tides कहलाता है। अब Tides किसकी वजह से होता है? ये होता है ग्रेविटेशनल ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से होता है। ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से होता है, जो कि कौन अप्लाई कर रहा होता है? मून अप्लाई कर रहा होता है उस वाटर पे। Tides वेव्स क्या होती हैं? किसी भी स्टॉर्म या किसी भी तूफान की वजह से जो होता है वाटर में जो वाटर जो होता है ओशन में वाटर का का जो वाटर की जो लेंथ है उसका उसका इंक्रीज करना या डिक्रीज करना वेव्स कहलाता है। लेकिन जब Tides जो होता है वो पानी के लेवल का, वाटर लेवल का इंक्रीज करना या डिक्रीज करना किस वजह से? ग्रेविटेशन फोर्स की वजह से, जो कि मून उस पर लगा रहा होता है, उसे कहते हैं हम लोग Tides। अगेन मैं आपके सामने एक्सप्लेन कर दूं कि वेव्स होता है जो किसी भी फिनोमिना के थ्रू जो होता है वाटर लेवल का इंक्रीज करना या डिक्रीज करना वेव्स कहलाता है। जबकि Tides क्या होता है? वाटर लेवल का इंक्रीज करना या डिक्रीज करना किस वजह से?
ग्रेविटेशन फोर्स की वजह से जो कि मून अप्लाई कर रहा होता है वाटर पे। अब यहाँ पर हमें एक और बात पता चल गई है कि सी लेवल जो होता है, सी वाटर जो होता है या ओशन वाटर जो होता है, मून उस पर जो होता है अपनी ग्रेविटेशन फोर्स अप्लाई कर रहा होता है, जिसकी वजह से हमारे वाटर में क्या होती है, ओशन वाटर में क्या होती है, Tides प्रोड्यूस होती हैं। अच्छा, तो ये आपका था टॉपिक नंबर 12.4 Tides के बारे में, जिसमें हमने वेव्स और Tides के बारे में जो है वो पढ़ा है। नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ताला इसके 12.5 टॉपिक की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।